Hi guys, eloquent relationship में हम लोगों ने देखा one to one, one to many. आज हम लोग देखेंगे Has One Through. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये, because बहुत ही रेयरली यूज़ करते हैं लोग इसको, बट फिर भी हम लोग देख लेते हैं। अगर कहीं आपको किसी सिनेरियो में अगर फिट बैठता है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, आपके काम को थोड़ा सा ईजी बना देता है, वरना ये होता वन टू वन के जैसा ही है। Has one through relationship. Has one through relationship defines a one to one relationship with another model. तो यहाँ एक अनदर मॉडल होता है जिसके थ्रू ये सारी चीज़ें होती हैं, कैसे होती हैं, क्या होती हैं, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा, थोड़ा सा संयम बना करके। However this relationship indicates that the declaring model can be matched with one instance of another model by proceeding through a third model. नहीं समझ में आया इस डेफिनेशन से मुझे, इसको एग्जांपल से समझिए, रियल वर्ल्ड एग्जांपल से, कि एक मैकेनिक है, ये ऑफिशियल डॉक का ही मैंने एग्जांपल लिया हुआ है। तो ये एक मैकेनिक है, ये एक कार बनाता है, एक कार बनाता है। अभी इसका एक ऑनर है। अभी इसमें पूरा सिनेरियो ये है कि एक मैकेनिक को एक कार मिलेगा बनाने के लिए और इस कार का एक ऑनर होगा। अभी यहाँ पर आप इसको देखेंगे तो इसमें डायरेक्ट रिलेशन नहीं है मैकेनिक का और ऑनर का। ऑनर का रिलेशन होता है कार के थ्रू, यानी कि मैकेनिक कार को जानता है और कार का एक ऑनर है। तो इस केस में क्या होगा, अगर हमें, अगर मान लीजिए कि मुझे एक मैकेनिक आईडी के थ्रू ऑनर का पता लगाना है तो पता नहीं हम लोग लगा पाएंगे या हमें ज़्यादा काम करना पड़ेगा। तो इस चीज़ को ईजी बनाने के लिए हमें मिलता है Has One Through. तो mechanic has one owner through car. तो समझ लीजिए कि कार यहाँ मेडिएटर के इंटरमीडिएट मॉडल के तौर पर काम करेगा और ये सारी चीज़ें आपकी होंगी। प्रैक्टिकली देखिएगा तो आपको ये सिनेरियो और बेहतर तरीके से समझ में आएगा। टेबल में देखिए, जैसे टेबल में मैंने मैकेनिक्स का, कार्स का और ऑनर्स का तीन टेबल बनाया। मैकेनिक्स में मैकेनिक्स का डिटेल है, नेम है उसकी, मैकेनिक का नाम है। कार में मॉडल है, कार का मॉडल और मैकेनिक की आईडी है। उसके बाद ऑनर में आप देख सकते हैं नेम है और कार की आईडी है। तो mechanic one to one relation बनाता है कार से और car one to one relation बनाता है ऑनर से। तो मैकेनिक से आप कार का डिटेल निकाल सकते हैं ईजिली, वो हमने लोगों ने कई बार देखा हुआ है वन टू वन में, वो आप, आप लोग आराम से कर सकते हैं। अगर इन्वर्स भी करना हुआ तो हम लोग वह भी कर सकते हैं। तो मैकेनिक से कार का निकल जाएगा, कार से ऑनर का निकल जाएगा। बट अगर मैं मैकेनिक से ऑनर का निकालना चाहता हूँ डायरेक्टली तो ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि कोई भी ऐसा तरीका नहीं है जिससे कि ऑनर और मैकेनिक में आप यहाँ पर रिलेशन देख पाएंगे डायरेक्टली। कोई भी ऐसा यहाँ मुझे दिख नहीं रहा। तो इसी चीज़ को आसान बनाने के लिए हमें मिलता है Has One Through Relationship. आप देखेंगे जब मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा तब कि किस तरीके से मैकेनिक आईडी का यूज़ करके हम लोग कार के ऑनर का पता लगाते हैं। इसको डिफाइन कैसे करते हैं Has One Through Relationship को। The has one relation has one through relationship defines a one to one relationship with another model. However, this relationship indicates that the, indi the declaring model can be matched with one instance of another model by proceeding through a third model. Syntax इसका कुछ इस तरीके से होता है, Has One Through आपको लिखना पड़ता है, Has One Through, वन का ओ कैपिटल, थ्रू का टी कैपिटल। यहाँ पर फिर आप फाइनल मॉडल क्लास लिखते हैं, फिर अब बीच में आपको इंटरमीडिएट मॉडल क्लास लिखना पड़ता है, फिर आप फॉरेन की और लोकल की डिफाइन करते हैं। फॉरेन की लोकल की आपको तभी डिफाइन करना जब आप नेमिंग कन्वेंशन को छोड़कर अलग सा नाम कोई रखते हैं तो, वरना उसको आप ऐसे ही छोड़ सकते हैं डिफ़ॉल्ट, वो अपने आप पता लगा लेगा कि फॉरेन की क्या है और लोकल की क्या है। इसके बारे में हम लोगों ने वन टू वन में और वन टू मेनी में भी डिस्कस किया हुआ है। फाइनल मॉडल यहाँ पर क्या है, final model class, the first argument passed to the has one through method is the name of the final model we wish to access. जिसको हम लोग एक्सेस करना चाहते हैं वह होता है हमारा फाइनल मॉडल क्लास। और इंटरमीडिएट मॉडल क्लास क्या होता है, the second argument is the name of the intermediate model class, जो इसके थ्रू हम लोग उसको एक्सेस करेंगे। तो ये है हमारा पूरा एक बेसिक सा डेफिनेशन और इसका सिंटेक्स। अभी देखिए एक प्रॉपर एग्जांपल, ओपनिंग PHP हमने लिखा, मेरा गड़बड़ हो गया ओपनिंग PHP में, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ हमारा नेम स्पेस वगैरह है और हमने यहाँ पर मैकेनिक मॉडल के अंदर में हमने ये डिफाइन किया है Has One Through. अभी Has One Through का अगर आप देखेंगे यहाँ पर एग्जांपल जो मैंने लिखा हुआ है, इसमें मैंने लिखा हुआ है कि Has One Through और ऑनर, क्योंकि मुझे इसका डेटा एक्सेस करना है तो मैंने ऑनर क्लास को यहाँ पर लिखा, और ऑनर मॉडल को मैंने यहाँ पर लिखा। फिर किसके थ्रू, यानी कि इंटरमीडिएट कौन सा होगा हमारा, कार होगा, तो वह कार लिखा मैंने। फिर आप देख सकते हैं मैंने मैकेनिक आईडी लिखा हुआ है, फिर कार आईडी लिखा, फिर आईडी आईडी लिखा। इसका क्या मीनिंग होता है, मैकेनिक मैकेनिक आईडी मैंने यहाँ लिखा हुआ है कि foreign key on the cars table, जो भी कार टेबल में यानी कि इंटरमीडिएट टेबल में आपका जो भी फॉरेन की होगा वो आप मेंशन करते हैं। मेरे केस में मैकेनिक आईडी है तो मैंने वह मेंशन किया। फिर आपका car ID, foreign key on the owners table, then आपका आईडी जो कि लोकल की होगा मैकेनिक टेबल का, फिर एक और आईडी है लोकल की ऑन कार टेबल। तो ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर मेंशन की हुई है। अभी कुछ चीज़ें ध्यान में आप रखिएगा जो कि मैंने आपको नेमिंग कन्वेंशन से कई बार बताया हुआ है कि यहाँ पर मैकेनिक आईडी और कार आईडी लिखने की हमें आवश्यकता नहीं है, फॉरेन की जो हमने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। अगर हम लोग सेम कन्वेंशन को फॉलो करते हैं तो इस केस में, यानी कि जब आप टेबल बनाते हैं तो कॉलम का नाम अगर आप यही रखते हैं mechanic underscore ID, car underscore ID, तो इस केस में आपको ये यहाँ लिखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप इसको हटा सकते हैं, ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा। लेकिन आपका फॉरेन की का नाम अगर कुछ और है तो उस केस में आपको इसको मेंशन करना पड़ेगा। और क्या क्या मेंशन है, किस किस टेबल का फॉरेन की मेंशन है कहाँ पर, वह मैंने यहाँ पर लिख दिया, इसको ध्यान में रखिएगा। अभी चलिए प्रैक्टिकली देखते हैं पूरे इस रिलेशनशिप को ताकि हमें और अच्छे से बेहतर तरीके से समझ में आए। एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं, Laravel new Laravel new G S forty one और एंटर प्रेस किया, Laravel का हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो रहा है। जब तक ये क्रिएट होता है तो हम Database प्रिपेयर कर लेते हैं। Database प्रिपेयर करने के लिए मैंने Server को और MySQL को दोनों को ही स्टार्ट कर लिया हुआ है पहले से। इसके तो ब्राउज़र में जाइए, PHP admin open कर लीजिए, मैंने ओपन कर लिया। यहाँ पर हम लोग एक, एक नया Database क्रिएट करेंगे, L A V नाम से। आप अपना नाम कुछ भी रख सकते हैं database का, आपकी अपनी मर्जी है। ये हमने UTF select किया, क्रिएट किया, ये हमारा database बन गया। अभी इसमें टेबल हमें क्रिएट करना है, बट यहाँ से नहीं, यहाँ से मैनुअली नहीं, बल्कि माइग्रेशन फाइल से क्रिएट करना है। बस हमें सिर्फ ये database चाहिए, इसका नाम चाहिए, याद रखिएगा LAV। तो बस इतना ध्यान में रखिए। और हमारा चलिए प्रोजेक्ट हमारा बस क्रिएट होने ही वाला है। चलिए प्रोजेक्ट हमारा क्रिएट हो गया। अभी हम लोग इसको नीचे करते हैं थोड़ा सा, और यहाँ पर पहले database का नाम चेंज कर देता हूँ मैं। यहाँ पर GS41 की जगह database हमने क्रिएट किया था LAV, तो हमने LAV लिख दिया। अब इसके अंदर चलते हैं CD GS41, और हमें क्या क्या क्रिएट करना है, हमें माइग्रेशन फाइल चाहिए, हमें मॉडल चाहिए और हमें Controller भी चाहिए। तो सारी चीज़ें एक साथ हम लोग क्रिएट क्रिएट कर लेंगे। मैंने आपको तरीका बताया कि कैसे कैसे सब कुछ करते हैं, तो मुझे उम्मीद है कि आपको याद होगा। तो PHP artisan command का हम लोग यूज़ करेंगे। PHP artisan लिखा, मेक मॉडल, मॉडल का नाम, पहले मॉडल का नाम रखेंगे मैकेनिक, मैकेनिक रखा, और हमें चाहिए माइग्रेशन फाइल और Controller, ये दो चीज़ें हमें चाहिए। Controller नहीं भी रहेगा, एक ही Controller फाइल से हमारा सारा काम हो जाएगा, बट मैं अलग अलग बनाता हूँ ताकि आप अच्छे तरीके से इसको समझ पाएँ। सो, हमने इसको इंटरप्रेस किया और हमारा देखिए मॉडल क्रिएट हो गया और माइग्रेशन फाइल भी हमारा क्रिएट हो रहा है, साथ में हमारा Controller भी क्रिएट हो गया। तो ये हमारी चीज़ें क्रिएट हो गई। कहाँ पर क्रिएट होती हैं, मॉडल फाइल आपका रहता है ऐप फोल्डर के अंदर में, मॉडल्स फोल्डर के अंदर में देखिए मैकेनिक डॉट PHP नाम से ये हमारा मॉडल फाइल हो गया। और Controller हमारा रहता है ऐप फोल्डर के अंदर में, एच टी फोल्डर के अंदर में, कंट्रोलर्स फोल्डर के अंदर में देखिए मैकेनिक कंट्रोलर डॉट PHP नाम से ये फाइल हमारा क्रिएट हुआ। और जब आपका माइग्रेशन फाइल है वह आपका रहता है database के अंदर, माइग्रेशंस के अंदर में ये वाला हमारा माइग्रेशन फाइल हो गया। तो इसी तरीके से मुझे कार के लिए बनाना है और फिर ऑनर के लिए बनाना है। इसी तरीके से तीन फाइल जनरेट होगा सेम सेम लोकेशन पे जहाँ जहाँ भी ये सारी चीज़ें होंगी। तो सेम यही कमांड रन करेंगे, बस यहाँ पर ये चेंज कर दूंगा मैं, यहाँ से हम लोग इसको कार कर देंगे, ये कार हो गया। अभी इंटरप्रेस करते हैं और कार का ये क्रिएट कर रहा है पहले मॉडल, फिर माइग्रेशन फाइल, फिर ये Controller क्रिएट कर देगा। चलिए क्रिएट हो गया। अभी इसके बाद मुझे ऑनर का क्रिएट करना है, तो ऑनर का भी रन करते हैं और ऑनर का भी ये तीनों ही क्रिएट हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग क्रिएट करेंगे क्या, टेबल माइग्रेशन फाइल में जाकर। तो माइग्रेशन फाइल तीन हमारे पास है, इसको कर देता हूँ मैं नीचे थोड़ा सा। और देखिए ये पहला माइग्रेशन फाइल जो कि है क्रिएट मैकेनिक टेबल, तो ये मैकेनिक टेबल हमारे लिए क्रिएट करेगा, उसका कॉलम हमें यहाँ डिफाइन करना पड़ेगा। दूसरा माइग्रेशन फाइल जो कि है क्रिएट कार्स टेबल, तो ये कार टेबल क्रिएट करेगा, उसका हमें यहाँ पर कॉलम डिफाइन करना पड़ेगा। और तीसरा है क्रिएट ऑनर्स टेबल, तो इसके लिए हमें यहाँ पर डिफाइन करना पड़ेगा। तो पहले कॉलम्स डिफाइन कर देता हूँ, टेबल हम लोग बना लेते हैं, फिर आगे का कहानी देखेंगे। सो टेबल और स्ट्रिंग, और यहाँ पर ये है मैकेनिक टेबल है, तो मैकेनिक का क्या नाम होगा उसके लिए हमें इसका नेम देना पड़ेगा, मतलब नेम कॉलम बनाना पड़ेगा। ये मैंने नेम कॉलम बनाया। यहाँ पर हमें कुछ भी फॉरेन की वगैरह डिफाइन करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, आपको पता होगा। हमें मैकेनिक से रिलेशनशिप बनाना है कार का, तो कार में हमें फॉरेन की बनाना पड़ेगा। तो यहाँ आईडी एक एक लिखा हुआ है। अभी हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, स्ट्रिंग और कार का जो मॉडल होगा, मॉडल नाम का एक कॉलम बना लेंगे। ये मॉडल नाम का कॉलम हो गया। अभी हमें इसका फॉरेन की वगैरह भी डिफाइन करना है। देखिए फॉरेन की कई तरीके से डिफाइन किया जाता है, मैंने आपको बताया था थियोरेटिकली जब हम लोग फॉरेन की वगैरह पढ़ रहे थे तब। एक तो मैं आपको कई बार तब से दिखा दिखाते हुए आ रहा हूँ कि हमें क्या करना पड़ता है। पहले आप फॉरेन की का कॉलम कॉलम डिफाइन कर लीजिए, जैसे अनसाइंड बिग इंटीजर, और अनसाइंड बिग इंटीजर ही क्यों लिखना है ये भी मैंने आपको बताया। तो यहाँ पर हम लोग जो कॉलम का नाम होता है वो होता है मैकेनिक, यानी कि जो मॉडल जिससे हम लोग रिलेशन बना रहे हैं उस मॉडल का जो भी नाम है स्मॉल लेटर में उसका नाम है मैकेनिक। तो यहाँ पर देखिए ये मैकेनिक, तो ये मैकेनिक हमने यहाँ पर लिखा और अंडरस्कोर देकर आईडी लिखना पड़ता है। तो ये हमारा फॉरेन के का नाम होता है। अगर इस तरीके का नाम आप रखेंगे सेम कन्वेंशन के साथ तो आपको कहीं भी दिक्कत नहीं होगी, कहीं भी आपको अलग से फॉरेन की को मेंशन करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, अदरवाइज आपको हर जगह मेंशन करना पड़ेगा। तो ये हमने अभी कॉलम डिफाइन किया, अभी इसको मुझे बताना पड़ेगा कि इसको इस कॉलम को आपको फॉरेन की बनाने हैं। तो उसके लिए हम लोग लिखते हैं टेबल और यहाँ से फॉरेन किसको बनाना है, मैकेनिक, मैकेनिक अंडरस्कोर आईडी इस कॉलम को बनाना है। इसको रेफरेंस देना पड़ेगा, रेफरेंसेस और आईडी को, यानी कि मैकेनिक्स के आईडी को, मैकेनिक्स टेबल के आईडी कॉलम को ये रेफर करेगा। और टेबल को हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं कि ये वाला एस एस लगाना, यहाँ पर यहाँ पर टेबल का नाम लिखना होता है, इसलिए हमने एस लगाया हुआ है क्योंकि टेबल का नाम हमारा एस से लगता है। अगर हमने मॉडल बनाया मैकेनिक तो हमारा टेबल का नाम मैकेनिक्स बनता है। कार बनाया अगर हमने मॉडल तो कार्स हमारा टेबल बनता है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ कार वाले टेबल में हमने क्या क्या किया कि हमने एक ये वाला कॉलम बनाया पहले मैकेनिक आईडी, और इसको हमने फॉरेन की बना दिया और ये रेफरेंस करेगा आईडी को और ये मैकेनिक्स टेबल को, टेबल पर जो आईडी है उसको रेफर रेफर कर रहा है। मतलब आईडी के बेस पर मैकेनिक टेबल का जो आईडी होगा इसके बेस पर हमारा ये फॉरेन की चलेगा, ये कहने का मतलब है। मैंने आपको बताया है थ्योरी में कि आप ये इस तरीके से दो लाइन लिखने के बजाय इसको एक लाइन में भी लिख सकते हैं। उसके लिए आपको लिखना पड़ता है टेबल और फॉरेन आईडी लिखना पड़ता है, फिर फॉरेन आईडी में आप सिंपली ये लिखते हैं, देन कॉन्स्ट एरो देकर कांस्टेंट आप लिखते हैं। तो वैसे भी आप कर सकते हैं, मे बी भविष्य में इसको हटाकर उसी को यूज़ किया जाए, तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा। अब दोनों में से किसी का भी यूज़ करेंगे आपका काम करेगा, ये मैंने आपको ऑलरेडी थ्योरी में बताया हुआ है। अभी फिलहाल के लिए सब ज़्यादातर ये यूज़ होता है, ये दिखने में अच्छा लगता है, मीन्स लंबा तो है बट दिखने में अच्छा लगता है और समझ में आता है, इसलिए लोग इसको यूज़ करते हैं। अभी ट्रेंड यही है, बाकी भविष्य में बदलेगा, छोटा लोग यूज़ करना शुरू करेंगे। तो आपको ध्यान में रखना है कि इस चीज़ को लिखने का एक छोटा तरीका भी है जो हमने थियोरेटिकली देखा हुआ है ऑलरेडी। तो ये ये कार का हमारा काम खत्म हो गया। अभी हम लोग चलाते हैं ऑनर में और ऑनर में डिफाइन करते हैं। ऑनर भी हमारा वन टू वन रिलेशन बनाएगा कार से, तो हमें यहाँ पर भी फॉरेन की वाला डिफाइन करना पड़ेगा। तो पहले तो ऑनर के नेम के लिए एक बना लेते हैं नेम कॉलम, तो मैंने यहाँ नेम लिख दिया। अभी फॉरेन की वाला जो काम करेंगे उसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ से कॉपी किया और यहाँ पर पेस्ट करके अनसाइंड रहेगा, ये मैकेनिक आईडी नहीं रहेगा बल्कि ये कार आईडी बन जाएगा, कार आईडी। और यहाँ पर भी हमें कार आईडी कर देना है, देन रेफरेंस आईडी रहेगा लेकिन ये कार्स टेबल का रहेगा।
ओके, इसको सेव कीजिए। अभी हमारा तीनों टेबल का माइग्रेशन फाइल तैयार है। अभी हम लोग माइग्रेट करेंगे और हमारा सारा टेबल क्रिएट हो जाएगा। अभी देखिए हमारे database में कोई भी टेबल नहीं है, ये database हमारा खाली है, एल भी। अभी माइग्रेट करते हैं तो PHP artisan migrate और इंटर प्रेस किया। देखिए कोई एरर आया क्या? देखिए कोई एरर नहीं है, सारे फाइल्स हमारे अच्छे तरीके से माइग्रेट हो गए हैं, बहुत अच्छी बात है। ओके, सब कुछ हमारा अच्छे तरीके से माइग्रेट हो गया। मैं इसको नीचे कर देता हूँ और देखते हैं कि टेबल हमारा क्रिएट हुआ या नहीं हमारे अकॉर्डिंग। इसको रिफ्रेश कीजिए यहाँ से और देखिए हमारे पास एक पहले तो होना चाहिए मैकेनिक्स नाम का टेबल, ये टेबल है, आईडी, नेम और ये सारी चीज़ें। फिर कार्स, कार्स में मैकेनिक का आईडी फॉरेन की रहेगा, मैकेनिक आईडी फॉरेन की के तौर पर रहेगा, तो ये भी है, आप स्ट्रक्चर में जाकर देख भी सकते हैं, ये फॉरेन की बना हुआ है। उस तरीके से का ऑनर में जाएंगे, ऑनर्स में, तो यहाँ पर भी आपको एक कार आईडी दिखेगा, ये भी हमारा फॉरेन की बना हुआ है। चलिए बहुत अच्छी बात है, ये वन टू वन का रिलेशन अभी हमने बनाया मैकेनिक से कार में, कार से ऑनर में। मैकेनिक का और ऑनर का कोई भी डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, ध्यान रखिएगा, यही हमारा मेन मुद्दा है अभी का। तो ये तो हमारा हो गया। अभी इसको क्लोज कर देते हैं, इसमें कोई काम नहीं हमें करना है एक्स्ट्रा, बस इतना ही था। अब जो नॉर्मल रिलेशनशिप है वन टू वन का, अभी हमने उसको डिफाइन नहीं किया, अभी तो हमने सिर्फ फॉरेन की बनाया, बट हमने रिलेशनशिप वन टू वन का डिफाइन नहीं किया। इसलिए वन टू वन का रिलेशन हम लोग डिफाइन कर देते हैं सभी में। तो उसके लिए हमें जाना पड़ेगा पहले मैकेनिक मॉडल में, फिर कार में, फिर ऑनर में। तो तीनों को मैंने ओपन कर लिया है। अभी मैकेनिक में पहले आते हैं और मैकेनिक को हम लोग डिफाइन करेंगे कार के साथ। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे पब्लिक फंक्शन, पब्लिक फंक्शन और कार के लिए तो कार मैंने लिखा यहाँ पर, और यहाँ पर हो जाएगा हमारा रिटर्न this arrow लिखना है, फिर हैज़ वन लिखते हैं वन टू वन के लिए, हैज़ वन लिखा किसके साथ, कार मॉडल के साथ। तो यहाँ पर आपने कार लिख दिया, बस ये वन टू वन हमारा डिफाइन हो गया मैकेनिक और कार के बीच में। अब इसी तरीके से मुझे डिफाइन करना है कार में, जिससे कि कार और ऑनर के बीच में हो जाए। तो इसी को अगर मैं कॉपी कर लूँ यहाँ से यहाँ तक, तो कॉपी किया और यहाँ पर आकर इसको पेस्ट कर देते हैं। मैंने पेस्ट किया, यहाँ पर कार ना लिखकर ऑनर के साथ कर रहे हैं, कार का ऑनर के साथ, तो यहाँ पर आपको ऑनर लिखना पड़ेगा और यहाँ पर कार की जगह पर ऑनर लिखना पड़ेगा। जो वन टू वन रिलेशन है वो हमारा हो गया। ऑनर में कि ऑनर का किसी के साथ वन टू वन नहीं है, तो इसका इसमें कुछ भी हमें लिखने की आवश्यकता नहीं है। ओके जी, और रिवर्स वगैरह का मैं, मैंने इनवर्स वगैरह भी यहाँ पर छोड़ दिया है सिनेरियो, बस आप वन टू वन का देख लीजिए सिंपल सा। तो ये नॉर्मल सा जो वन टू वन का रिलेशन होता है ये हमें पता है, और हम लोग डेटा भी इससे फेच कर सकते हैं, ये भी हमें पता है। बट हमारा जो मेन मुद्दा है वह है कि मैकेनिक की आईडी के बेस पर मुझे ऑनर निकालना है, जबकि दोनों का कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। तो ये कैसे करेंगे, तो उसको देखेंगे कि कैसे करेंगे, लेकिन उससे पहले डेटा हमें इंसर्ट करना है। तो डेटा इंसर्ट करने के लिए Controller का हेल्प लेंगे हम लोग। मैकेनिक में आइए, मैकेनिक Controller, कार Controller और ऑनर Controller. मैकेनिक Controller में हम लोग बनाते हैं एक फंक्शन जो कि ऐड करेगा मैकेनिक्स को। पहले इंपोर्ट करते हैं तीनों ही मॉडल को, मैकेनिक को, कार को, ऑनर को, तीनों मॉडल को मैंने इंपोर्ट कर लिया, लेकिन तीनों की आवश्यकता नहीं है, मगर फिर भी मैंने इंपोर्ट कर लिया। क्विकली मैंने यहाँ पर एक फंक्शन बनाया ऐड मैकेनिक का, और एक मैकेनिक का मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया और उसमें नेम था, तो नेम में मैंने जैक दे दिया डेटा और इसको सेव कर दिया। तो जब भी ये रन करेगा ऐड मैकेनिक, इसका हमें वेब डॉट PHP में भी डिफाइन करना पड़ेगा इसका यू आर आई, जो कि हमने अभी तक किया हुआ नहीं है। कहाँ रूट यहाँ पर है, यहाँ पर हमें डिफाइन करना पड़ेगा, उसको करेंगे थोड़ी देर में, बट फिलहाल के लिए जो लॉजिक है उसको समझिए। इसको हटा दें कमेंट को, यहाँ से यहाँ सेव कीजिए। सो, यहाँ पर हम लोग मैकेनिक कंट्रोलर में है, जब भी ये इस चीज़ को हिट करेगा, ये मेथड जब हम हम लोग का चलेगा तो हमारे टेबल में एक डेटा सेव हो जाएगा जिसके नेम कॉलम में जैक रहेगा। आप जो भी नाम देना चाहिए यहाँ पर दे सकते हैं। बाकी जो इससे क्या होगा, इससे मैकेनिक टेबल में हमारा ये जो मैकेनिक टेबल है यहाँ पर एक डेटा आकर इंसर्ट हो जाएगा नेम जैक, और आईडी ऑटो इंक्रीमेंट है ये, और ये दोनों भी ऑटोमेटिकली हमारा इंसर्ट हो जाएगा, उसको लिखने की यहाँ आवश्यकता नहीं पड़ती है। और सिमिलरली इसी तरीके से हम लोग क्या करेंगे, कार कंट्रोलर में एक कार इंसर्ट करवाएंगे और इसी तरीके से ऑनर के लिए ऑनर इंसर्ट करवाएंगे, बट दोनों में फॉरेन की है, ये भी ध्यान में रखना है। तो उस, उस, उस उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए करना है। ये सारी चीज़ें आपको पहले से पता होगी because हमने ये बहुत ही अच्छे तरीके से पहले भी देखा हुआ है वन टू वन रिलेशन में। तो कार कंट्रोलर में मैंने पहले तीनों को इंपोर्ट किया, तीनों मॉडल्स को, फिर मैंने इसमें एक बनाया फंक्शन या फिर मेथड आप कह सकते हैं ऐड कार का, जो कि आईडी लेगा मैकेनिक की और मैकेनिक का पता लगा लेगा, फिर मैकेनिक ऑब्जेक्ट यहाँ पर रखेगा, फिर कार ऑब्जेक्ट हमने बनाया और कार का पहले मॉडल हमने डाल दिया, फिर मैकेनिक कार और हमने कार को सेव कर दिया। तो इससे फॉरेन की वगैरह हमारा सारा इंसर्ट हो जाएगा और ये डेटा आपको कार वाले टेबल में इंसर्ट होकर दिखाई देगा और मैकेनिक आईडी भी दिखाई देगा फॉरेन की के तौर पर। तो उसका हमने कोड लिखा। अब इसी तरीके से ऑनर का हमें करना है। ऑनर में भी हमने पहले इंपोर्ट कर लिया सारे मॉडल्स को, फिर हमने ऐड ऑनर करके एक बनाया। अब यहाँ पर कार हमें मिलेगा because car he foreign की हमारा बनेगा, तो कौन से कार का कौन ऑनर है वो हमें इसमें इसमें पता चलता है। तो देखिए हमने कार आईडी यहाँ पर पास किया, अब कार आईडी से कार ऑब्जेक्ट निकलेगा, ऑनर ऑब्जेक्ट बनाकर हम लोग ऑनर का नाम डाल देंगे और, और उसको सेव कर देंगे फॉरेन की के साथ। तो ये हमारा काम हो जाएगा। तो चलिए फटाफट कुछ डेटा इंसर्ट करते हैं, फिर मैं आपको रिट्रीव करके दिखाऊंगा कि कैसे आप मैकेनिक आईडी के बेस पर ऑनर का डिटेल निकालेंगे, जो कि हमारा मेन काम है। ये तो सिंपल सा था, ये हमने कई बार देखा हुआ है, कई बार मीन्स वन टू वन में देखा है। अभी फिलहाल हम लोग इंसर्ट करेंगे डेटा। Insert डेटा इंसर्ट करने के लिए हमें ये सारी चीज़ें रन करनी पड़ेगी, तो वेब डॉट PHP में हमें ये रूट्स डिफाइन करने पड़ेंगे। देखिए वेब डॉट PHP में पहले मैंने इंपोर्ट कर लिया तीनों ही कंट्रोलर को, फिर मैंने एक एक करके सभी कंट्रोलर्स के लिए यहाँ पर डिफाइन कर दिया हुआ है। ऐड मैकेनिक में यू आर आई को हिट करेंगे तो मैकेनिक मैकेनिक कंट्रोलर का ये मेथड चलेगा ऐड मैकेनिक, और यहाँ पर जो हमने जैक लिखा हुआ ये इंसर्ट हो जाएगा मैकेनिक टेबल में। उसी तरीके से अगर ऐड कार और आईडी देंगे आप तो वह कार कंट्रोलर के इस ऐड कार को चलाएगा और इसमें मैकेनिक का आईडी हमें पास करना पड़ेगा इसके यूआरआई में, और ये कार का डेटा इंसर्ट हो जाएगा। उसी तरीके से हमारा ऑनर का डेटा इंसर्ट होगा। ये सब कुछ ईजी है। अभी हम लोग सिर्फ Server को स्टार्ट करेंगे, PHP artisan serve अगर सब कुछ बढ़िया रहा तो ये हमारा रन करेगा। देखिए रन कर रहा है। अभी हमारा कोई भी डेटा इंसर्ट नहीं है, पहले मैकेनिक इंसर्ट करना पड़ेगा। तो मैकेनिक हम लोग इंसर्ट करेंगे। यहाँ पर हमें लिखना होता है ऐड मैकेनिक। ऐड मैकेनिक लिखकर इंटर प्रेस कीजिए और कोई एरर नहीं, मतलब हमारा एक डेटा इंसर्ट हो गया होगा। यहाँ पर आप देखेंगे, देखिए जैक नाम का एक मैकेनिक हमारा इंसर्ट हो गया। एक और मैकेनिक इंसर्ट करते हैं बट हम लोग डेटा चेंज कर देते हैं। तो मैकेनिक में आइए और यहाँ से जैक की जगह पर आप कर दीजिए टॉम। इसको सेव किया, सेव करने के बाद वापस से एक बार और इसको रिफ्रेश कीजिए तो ये डेटा भी हमारा इंसर्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं एक और मैकेनिक यहाँ पर इंसर्ट हो गया। ठीक है, अभी मैकेनिक इंसर्ट हुआ। अब हम लोग कार इंसर्ट करवाएंगे। तो कार में हमें देना पड़ेगा क्या, मैकेनिक आईडी भी पास करना पड़ेगा। फिर उस मैकेनिक आईडी के बेस पर ही कार का डेटा इंसर्ट होगा और मैकेनिक आईडी चला जाएगा फॉरेन की के लिए। तो उससे हमें पता चलेगा कि कौन से मैकेनिक के पास कौन से कार है, यानी या फिर कौन सा कार किस मैकेनिक के द्वारा यूज बनाया जा रहा है, ठीक किया जा रहा है। तो यहाँ आइए, यहाँ मैकेनिक की जगह पर आपको लिखना है कार और यहाँ पर आपको मैकेनिक आईडी देना। तो कौन सा मैकेनिक है, दो मैकेनिक है हमारे पास। एक मैकेनिक है मैकेनिक है एक हमारा जैक और दूसरा है टॉम। जैक की आईडी है वन, टॉम की आईडी है टू। तो मैं चाहता हूँ कि जैक हैंडल करे इस कार को जिस कार का मॉडल है आई टेन। ओके, तो इसको इसमें मैंने वन दे दिया और इंटर प्रेस किया तो ये रिफ्रेश हुआ। अभी आप देखेंगे कार में जाकर तो यहाँ पर कोई डेटा इंसर्ट होकर दिखाई देगा। आई टेन जो मॉडल है उसको हैंडल कर रहा है कौन, जिसकी मैकेनिक आईडी है वन, यानी कि जैक। अब इसी तरह से ऑनर का हमें डेटा डालना, इंसर्ट करवाना है। इसमें कार आईडी हमारा रहेगा तो इसमें हम लोग आते हैं और कोड में देखते हैं। यहाँ से पहले ऑनर कंट्रोलर, यहाँ से देखिए हमें क्या देना पड़ेगा, कार आईडी देना पड़ेगा कि कौन सी कार आईडी का ऑनर कौन है, वह इंसर्ट होगा। तो कार हमारे पास है एक अभी जिसकी आईडी वन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वन है, तो उसी को हम लोग देंगे। तो हम लोग को यहाँ लिखना पड़ेगा कि ये ऐड कार के बजाय add owner owner slash car ID one दे दिया मैंने और मैंने इंटर प्रेस किया। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आप आते हैं, कार्स तो रहेगा ही, ऑनर्स, यहाँ पर कार आईडी वन जिसका ऑनर है सोनम। तो हमें क्या करना है, ये सारी चीज़ें तो ठीक है और डेटा भी हम लोग रिट्रीव कर सकते हैं। अगर हमें कार के बेस पर ये निकालना हो, ऑनर निकालना हो तो हम लोग निकाल सकते हैं, बिकॉज दोनों में रिलेशन है वन टू वन का, तो वो हो सकता है। अगर आपको मैकेनिक से कार का निकालना हो तो वो भी हो सकता है, उसमें भी वन टू वन का रिलेशन है। बट मैकेनिक से अगर आपको ऑनर निकालना हो तो फिर निकालना मुश्किल हो जाएगा। मुश्किल नहीं होगा, मतलब हमें ज़्यादा कोड लिखना पड़ेगा वगैरह वगैरह। सो, बाकी सारी चीज़ें छोड़कर सिर्फ हम लोग रिलेशन देखेंगे कि मैकेनिक की आईडी के बेस पर कैसे आप ऑनर का डेटा निकालेंगे, बिकॉज मैकेनिक और ऑनर का दोनों का कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। उसका रिलेशन है एक इंटरमीडिएट टेबल के थ्रू या इंटरमीडिएट मॉडल के थ्रू जो कि है कार। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप डेटा फेच करेंगे और डेटा रिटर्न करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो हम लोग क्या करेंगे, ऑनर वाले यहीं पर रहेंगे, हमें ऑनर का डेटा चाहिए तो यहाँ पर मैं कोड लिख देता हूँ। आप हम लोग करने क्या वाले हैं कि गेट ऑनर based on mechanic ID. तो मैकेनिक आईडी हमें देना पड़ेगा और उसके बेस पर हमारा ऑनर का डेटा आएगा। तो public public function show owner, और यहाँ पर हम लोग सिंपली देखिए दो तरीके हैं। एक तरीका है जिसमें आपको हैज़ One Through यूज़ करने का कोई मतलब नहीं बनता, आप एक्सेस कर सकते हैं मैकेनिक से ऑनर को, मैकेनिक के आईडी से ऑनर को एक्सेस कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ पहले वह तरीका। हम लोग यहाँ लिखेंगे ऑनर इक्वल मैकेनिक, मैकेनिक दिया, फिर हम लोग मैकेनिक आईडी हमें मिलेगा तो हम लोग उसको फाइंड कर लेंगे आईडी से। ये आईडी हमारे यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर मुझे लिखना पड़ेगा ये आईडी। अभी इससे हमें क्या मिल जाएगा, इससे हमें मैकेनिक मिल जाएगा, बट मैकेनिक नहीं चाहिए हमें, हमें चाहिए हमें चाहिए क्या, ऑनर। अभी हम लोग डायरेक्टली इस तरीके से ऑनर नहीं लिख सकते हैं। वाई? बिकॉज ये जो डायनेमिक प्रॉपर्टी है ये हमें मिलेगा नहीं, बिकॉज मैकेनिक का ऑनर से कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। तो इसके बीच में कौन है मीडिएटर, कार है। तो आप यहाँ पर कार लिखिए और फिर आपको ये मिल जाएगा। तो इसको रिटर्न करवाते हैं हम लोग यहाँ से, रिटर्न ऑनर, और हमने इसको सेव कर दिया। अभी हमें इसको रन करना पड़ेगा इस मेथड को, तो इसलिए हमें वेब डॉट PHP में डिफाइन करना पड़ेगा एक यूआरआई। तो ये एक सिंपल से यूआरआई शो ऑनर और आईडी हमें देना पड़ेगा, मैकेनिक के आईडी, और ऑनर कंट्रोलर का ये मेथड चलेगा और हमें दिखाई देगा डेटा। तो चलिए देखते हैं ये वाला, इसको मैंने सेव किया। सेव करने के बाद रन करते हैं, इसको हिट करते हैं शो ऑनर आईडी के साथ, यानी मैकेनिक आईडी के साथ। तो यहाँ पर से इसको हटाता हूँ मैं, शो डैश ऑनर और मैकेनिक आईडी वन मैंने लिख दिया और मैंने इंटर प्रेस किया। देखिए हमें मैकेनिक आईडी के बेस पर ऑनर मिल रहा है, कार का ऑनर कौन है, सोनम, तो वो हमें डेटा यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब यही सेम डेटा हमें चाहिए, यही सेम डेटा हमें मिलेगा, लेकिन ज़्यादा आसान तरीके से जब हम लोग यूज़ करेंगे हैज़ One Through. तो उसको मेंशन कहाँ करना होता है, हमें मैकेनिक से कार के पास करना है। तो ये सारी चीज़ मैं ये मैकेनिक कंट्रोलर हटाता हूँ, ये कार कंट्रोलर भी हटाता हूँ, और यहाँ से ऑनर में नहीं करना है, कार में नहीं करना है, हमें मैकेनिक में करना है। तो यहाँ पर आइए और यहाँ पर रिलेशन आप डिफाइन कीजिए। हम लोग लिखेंगे पब्लिक फंक्शन ऑनर और यहाँ पर आपको लिखना है रिटर्न दिस हैज़ वन का ओ कैपिटल, थ्रू का टी कैपिटल, और यहाँ पर हमने छोड़ दिया एक डैश। और पहला मॉडल जिसको आप एक्सेस करना चाहते हैं, मैं ऑनर को एक्सेस करना चाहता हूँ, तो वह मैंने लिख दिया। फिर दूसरा जिसके थ्रू आप एक्सेस करना चाहते हैं, ये हमारा इंटरमीडिएट कार है, तो हमने कार को यहाँ पर लिख दिया। अभी जब आप ये रिलेशन बनाते हैं, हैज़ One Through का रिलेशन बनाते हैं कि मैकेनिक से ऑनर के पास, तो इस केस में आपको ये कोड लिखने की आवश्यकता नहीं पड़ती। ये जो आपने लिखा बीच में कार डाला, ये कार आपको लिखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप डायरेक्टली ऑनर का यूज़ कर सकते हैं। यानी कि इसको कमेंट करते हैं, यहाँ पर आपको कार अब लिखने की आवश्यकता नहीं है, इसको हटा दीजिए। डायरेक्टली आप इस तरीके से ऑनर लिखिए और आपको सेम डेटा मिलेगा एक एक्स्ट्रा कॉलम के साथ। इसको अब रिफ्रेश करेंगे आप, अभी देखिए हमारे पास क्या क्या है, हमारे पास आईडी है, नेम है, क्रिएटेड एट है, अपडेटेड एट है और कार आईडी जो फॉरेन की हमारा वो है हमारे पास। इसको रिफ्रेश करते हैं, देखिए सेम डाटा मिलता है, बट इसमें आपको आईडी मिलेगा, नेम मिलेगा, क्रिएटेड एट, अपडेटेड एट और यहाँ पर कार आईडी और इसके इसके अलावा एक मिलेगा Laravel थ्रू की वन। तो सेम डाटा मिलता है बट ज़्यादा ईजी है। एक जो क्वेरी का कॉस्ट होता है इसमें ज़्यादा है और इसमें कम है। अभी तो आपको एक डेटा मिलता है इस वजह से आपको फ़र्क नज़र नहीं आता, बट इसका कॉस्ट ज़्यादा पड़ता है और इसका कॉस्ट कम पड़ता है परफॉर्मेंस के हिसाब से। सो, ये हैज़ One Through है, जिसमें हमने देखा कि किस तरीके से आप दो टेबल के बीच रिलेशन नहीं है मगर फिर भी आप डेटा को एक्सेस कर सकते हैं एक इंटरमीडिएट डिफाइन डिफाइन करके। तो ये था हमारा हैज़ One Through और इसमें कुछ भी नहीं है, बस इतना ही सिंपल सा था। बस इसको याद रखिएगा ये वाला, हालांकि ये बहुत ही कम यूज़ होता है मगर फिर भी आप याद रखिएगा ताकि आपको कहीं अगर ज़रूरत पड़े तो आप इसका इस्तेमाल कर पाएँ। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।